जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ANUSHKA ACADEMY UDAIPUR YouTube channel में। आज इस सेशन के अंदर आप सभी के लिए बात करने वाले हैं ptet 2024 notification, जो फॉर्म आपका 31 मार्च एग्जाम होगा, सॉरी जो फॉर्म आपका है 31 मार्च मार्च लास्ट डेट है और इसके अंदर Exam Date है वो 9 जून है। और इसके अलावा संपूर्ण जानकारी क्या है वो सारी बात करने वाले Notification में ले चलता हूं आपको। Notification आपकी स्क्रीन के अंदर दिख रहा होगा, अच्छे से आपको डिटेल में समझाने का कोशिश करूंगा। देखिएगा, वर्धमान महावीर ओपन विश्वविद्यालय खुला कोटा विश्वविद्यालय जो आपका करवाएगा वो आपका PTET का एग्जाम करवाएगा। PTET आपकी 2 साल की और 4 साल की इंटीग्रेटेड बीएड एग्जाम होता है, जो आपका प्री टीचर एजुकेशन टेस्ट होता है PTET, ठीक है ना। PTET का नाम है प्री टीचर एजुकेशन टेस्ट। और आपके इसके लिए आपका 5 तारीख का Notification फाइनल पूरा डिटेलली Notification जारी कर दिया गया था वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा द्वारा। और इसके अंदर आपका 2 वर्षीय और 4 वर्षीय बीएड जो शामिल किया गया है। बीएड है जो 4 वर्षीय वाली में बीएससी बीएड भी है और बीए बीएड भी है। तो इसके अंदर आप जो कॉमर्स वाले विद्यार्थी है वो क्या कर सकते हैं, इसके अंदर आप बीए बीएड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर 2 वर्षीय 4 वर्षीय में सारी बात करने वाले हैं। आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, अभी गूगल पे आपने बहुत सारी वेबसाइट्स देख ली होगी, लेकिन आपको याद रखना है P T E T V M O U दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है। इस वेबसाइट को ही आप फॉलो करिएगा, दूसरी वेबसाइट फॉलो मत करिएगा। इसका हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसके आवेदन तिथि आपकी स्टार्ट हो जाएगी 6 तारीख से, आज से आपकी फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और अंतिम तिथि है आपकी 31 तारीख से लास्ट डेट है, ठीक है। अंतिम तिथि 31 तारीख लास्ट डेट है और परीक्षा तिथि आपकी है वो आपकी है इसके अंदर 9/6/2024, जो आपका 9 जून को एग्जाम होने वाला है आप सभी के लिए। इसके लिए आपका तीन, तीन महीने का समय बच चुका है। अब आपको बताने वाला हूँ परीक्षा की रणनीति भी क्या होनी चाहिए, कैसे आप तैयारी कर सकते हैं, कैसे आप सिलेक्शन पा सकते हैं, बेस्ट बुक कौन सी है, सारी बात करने वाले हैं। परीक्षा शुल्क इसके अंदर 500 रुपये लगेंगे आपको फॉर्म भरने के। और इसके अलावा इसके अंदर बात करें सारे Notification के साथ, इसके अंदर पात्रता आप सभी को पता है, जो आपका 2 साल वाली बीएड करना चाह रहे हैं वो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास बीए उत्तीर्ण होना चाहिए, या फिर आप बीए रनिंग वाले भी भर सकते हो लास्ट वाले, और एमए पास कर रखी है तो भी आप इसके अंदर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मिनिमम आपके पास 2 साल वाली बीएड करने के लिए आपके पास, अ, जो बीए की हुई होगी तभी आप भर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर आपका, इसके अलावा इसके अंदर न्यूनतम पासिंग मार्क्स वाला क्या लफड़ा है वो देख लेते हैं। देखिएगा इसके अंदर आवेदन हेतु, आवेदन हेतु बीए के अंदर अनुरूप अनारक्षित वर्ग व आर्थिक पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस हेतु न्यूनतम 50 वर्ष एवं राजस्थान में अनुसूचित जाति जनजाति विशेष वर्ग के लिए 45% इसके अंदर किया गया है, ठीक है। आपके मिनिमम ग्रेजुएशन के अंदर 50% और 45% बने हुए तो ये आप इसके अंदर फॉर्म लगा पाएंगे, अन्यथा नहीं लगा पाएंगे जो आप दो साल वाली बीएड करना चाह रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा प्री बीएड जो आपका बी बीएड है जो दो साल वाली है, जो चार साल वाली, तो उनके लिए आपके सीनियर सेकेंडरी के अंदर क्या परसेंटेज मायने रखेगा? बिल्कुल रखेगा। इसके अंदर भी न्यूनतम आपके पचास प्रतिशत होंगे तो ये आप फॉर्म भर पाएंगे। और ओबीसी, एससी, एसटी, फीमेल महिला वगैरह है तो उनके पैंतालीस परसेंट होना चाहिए। ये आपके इसके अंदर आंकड़े दे रखे हैं। इसके अलावा इसके अंदर आवेदन की तिथियां मैंने आपको पहले ही बता दी, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। आवेदन की उपलब्धता छः मार्च से स्टार्ट है। परीक्षा शुल्क की अंतिम तिथि इकतीस मार्च है। प्रवेश परीक्षा जो आपकी नौ जून दो हज़ार चौबीस को होने वाली है। और इसके अलावा ये ऑफिशियल वेबसाइट है, वेबसाइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन दे ही रहे हैं। इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको सब कुछ चीज़ें देखनी है, इसी पे काम करना है। दूसरी वेबसाइट मत खोलिएगा, आपके साथ हो सकता है फ्रॉड हो जाए कहीं पे। तो आपको पाँच सौ रुपये फीस ऑनलाइन कटाना पड़ेगा, ऑनलाइन फीस पे ऑनलाइन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्म भरने का तरीका भी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। इसके अंदर ऑनलाइन आवेदन पत्र कैसे भर सकते हैं वो सारी बात करने वाले हैं। और इसके अंदर बात करें आपकी प्रवेश दिशा निर्देशिका क्या है इसके अंदर, इसके अंदर आपका डॉक्टर के कुल श्रेष्ठ से समन्वयक है और डॉक्टर आलोक चौहान जो समन्वयक है इसके अंदर दो वर्षीय और चार वर्षीय बीएड प्रवेश परीक्षा के अंदर। और इसके अलावा इसके अंदर ऑफिशियल Notification ही जारी हो रखा है, इससे बात कर रहे हैं आपने। ये आपका जो आपका फिर से एक बार दिया है कि दो वर्षीय चार वर्षीय बीएड को फॉर्म लगाने के डेट वगैरह फिर से बताइए इसके अंदर। और इसके अलावा चार वर्षीय जो आपका पीटीटी परीक्षा 2024 है तो सामान्य निर्देश जो मार्गदर्शन है वो होंगे इसके अंदर। बीएड पाठ्यक्रम प्रवेश प्रवेश हेतु क्या है, तो बीएड के अंदर पाठ्यक्रम क्या रहेगा वो आप देख लीजिए। सबसे पहले सबसे पहले पाठ्यक्रम की बात करें तो आपको नियम बात करें पाँच सौ रुपये शुल्क लगेगी, वो आपको पता है। इकतीस मार्च लास्ट डेट है, वो मैंने आपको बता दिया। पचास पैंतालीस वाला आपको मैंने बता दिया। एकल बैठक सिंगल सीटिंग परीक्षा पद्धति स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण, उनके बाद स्नातक उत्तीर्ण क्यों नहीं कर ली, ptet 2024 हेतु पात्र नहीं है। इसी प्रकार वे अभ्यर्थी जिन्होंने ten plus two plus graduation या ten plus one year plus three years परीक्षा पद्धति में स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण नहीं की है वे पात्र नहीं होंगे, ठीक है। ये मामला अपने साथ नहीं है, वो किसी किसी विद्यार्थी के साथ है, वो दिक्कत होगी उनके, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बी ए बी कॉम परीक्षार्थी परीक्षा के अंतिम वर्ष या M A, M com, M com, M S C सभी के अंतिम वर्ष में पीटीटी परीक्षा 2000 हेतु योग्य होगा। मैंने ये पहले ही बता दिया कि अंतिम वर्ष है तो आपकी यहाँ पे फॉर्म लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आप काउंसलिंग के समय पाँच हज़ार रुपये जमा करवाएंगे और आपकी कॉलेज मिल जाती है तो आपको कोई वो फीस के अंदर ऐड हो जाएगा, अन्यथा आपको रिपोर्टिंग नहीं, नहीं जमा कराने पर आपको दो सौ रुपये की कटौती हो जाएगी और बाकी शुल्क वापस करवा दिया जाएगा। और आपने रिपोर्टिंग करवा ली तो आपका छः सौ रुपये कटौती होगी, बाकी शुल्क वापस हो जाएगा जब पाँच हज़ार आप करवाते हो तो। ये थोड़े से नियम थे, ये आपके अलग अलग कैटेगरी वाइज थोड़ा सा आरक्षण के हिसाब से यहाँ पे बताया हुआ है। आरक्षण भी देख सकते हो इसके अंदर कि आपके इसके अंदर सीटों के अंदर कितना कितना आरक्षण आपको मिल सकता है, क्योंकि पच्चीस हज़ार ही तो सीटें हैं इसके अंदर।
इसके अलावा अनुसूचित जाति जनजाति सभी के लिए अलग अलग छूट दी गई है। इसके अलावा और बात करें इसके अंदर पीटीटी के अंदर और क्या है महत्वपूर्ण बातें आप सभी के लिए, Syllabus आपकी डिटेल में वो जानना जरूरी है। इसी प्रकार विद्यार्थी का बैंक खाता भी होना जरूरी है। जो बारहवीं पास विद्यार्थी जिन्होंने बैंक खाता नहीं खोला है वो जल्दी से बैंक खाता भी खुलवा लीजिए, ठीक है। और परीक्षा का पाठ्यक्रम स्नातक और शिक्षण विषय तो आवश्यक कौन से है, तो इसके अंदर देख लीजिएगा, आप देख लीजिएगा शिक्षण विषय कौन से है, टीचिंग सब्जेक्ट से तात्पर्य है। तो इसके अंदर आपका दो वर्ष बीएड वाली में टीचिंग सब्जेक्ट कौन कौन से ले सकते हैं, जो आपका विश्वविद्यालय टीडीसी प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष, तृतीय वर्ष परीक्षा में अनिवार्य विषय के लिए लिए गए विषय जैसे अंग्रेजी, सामान्य हिंदी, सामान्य शिक्षा, सामान्य पर्यावरण, प्रारंभिक कंप्यूटर, भारतीय सभ्यता एवं सांस्कृतिक इतिहास अथवा प्रारंभिक गणित शिक्षण विषय के रूप में मान्य नहीं होगी। जो आपकी जो जनरल सब्जेक्ट ले रखे हैं तीन सब्जेक्ट है वो आपके मान्य नहीं होगा। इसके अलावा तीन सब्जेक्ट जो आपने अनिवार्य सब्जेक्ट लिया है उन्हीं में से आप बीएड कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा परीक्षा परीक्षा उन्हीं अभ्यर्थियों को सामाजिक अध्ययन से शिक्षण हेतु अनुमति देना होगी जिनकी स्नातक डिग्री में इतिहास, राजनीति विज्ञान, लोक प्रशासन, अर्थव्यवस्था और अर्थशास्त्र, भूगोल, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान एवं समाजशास्त्र से कम से कम दो विषय से पास की हो, उन्हीं को ही आपकी इसके अंदर अलाउ की जाएगी। वो दो विषय हर कोई विद्यार्थी लेता ही रहता है, इसके बिना तो ये होती ही नहीं है, ठीक है। यही आपको मैंने बताना चाह रहा था। अब इसके अंदर नियमों का स्पष्टीकरण क्या है वो आप देख लीजिएगा, मेरिट आएगी वो सब आएगा, वो आपको पता लग ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, हम आपको बताते रहते हैं। इसके अलावा इसके अंदर Syllabus जानना जरूरी है, मैं इसलिए चलता हूँ आपको Syllabus के ऊपर। ये मार्गदर्शन आप सभी को मैंने अपनी ओर से बता दिया है। मार्गदर्शन में आप सभी को इसके अंदर पाठ्यक्रम आपको बताने वाला हूँ। इसके अंदर आप विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम जानना बहुत ज़रूरी है और इसके अंदर आपका पाठ्यक्रम है जो आपका वो पाठ्यक्रम आपके सामने है। परीक्षा है तो मार्गदर्शन के नाम से इन्होंने पाठ्यक्रम दिया है। इसके अंदर देख सकते हैं आपका सर्वोत्तम चुनने की प्रक्रिया एक यहाँ रूपरेखा की गई है, जिसके अंदर पीटीटी प्रश्न पत्र चार भागों में आएगा, पचास पचास प्रश्नों का भाग होगा और दो सौ प्रश्न का कुल विकल्पीय होगा। तीन घंटे की आपको समय मिलेगी। पहला मेंटल एबिलिटी, मानसिक योग्यता या रीजनिंग बोल सकते हैं। इसके अंदर पचास वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। इसके अंदर आपका कौन कौन सा टॉपिक होगा, तर्क है, कल्पना है, निर्णय निर्णय लेना और रचनात्मक सोच, सामान्यीकरण, निष्कर्ष निकालना, ये सभी हो जाएगा। टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करें तो एप्टीट्यूड टेस्ट, शिक्षण मनोवृत्ति और योग्यता परीक्षण अनुभाग के मुख्य रूप में, जिसके अंदर पचास प्रश्न होंगे, जिसके अंदर सामाजिक परिपक्वता, नेतृत्व, व्यावसायिक और प्रतिबद्धता और पारस्परिकता संबंध, संचार, जागरूकता आदि, इतने इसके अंदर मेन मेन टॉपिक रहेंगे। ये दृष्टिकोण जागरूकता की परीक्षा होगी जिसमें प्रश्नों के ए तीन दो एक जीरो के पैमाने में दिए जाएंगे। इसके अंदर जो विद्यार्थी कंफ्यूजन रहते हैं ना कि शिक्षण अभिरुचि के अंदर कैसे कैसे नंबर मिलेंगे, तो इसके अंदर आपको बता दिया है।
एक प्रश्न का आपका तीन नंबर मिलता है तो आपका थोड़ा सा सही होगा, फुल सही होगा तो तीन नंबर मिल जाएगा, और थोड़ा सा सही होगा तो दो नंबर मिल जाएगा, कुछ सही होगा तो आपका एक नंबर मिल जाएगा, और कुछ नहीं सही होगा, रॉन्ग वाला आंसर कर दोगे तो जीरो सही हो जाएगा। इस टाइप से आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं। इसके अलावा जनरल नॉलेज, जनरल अवेयरनेस के अंदर आपको क्या पूछा जाएगा, इसके अंदर आपको बता दें कि राजस्थान जीके तो है ही, करंट अफेयर्स है ही, जिसके अंदर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स है, भारतीय इतिहास संस्कृति है, भारत के भारत के प्राकृतिक संसाधन, महान भारतीय व्यक्तित्व, अतीत और वर्तमान, और पर्यावरण जागरूकता, राजस्थान के बारे में ज्ञान आदि। तो आप इस पे राजस्थान के बारे में फोकस करिए, राजस्थान जीके ही इसके अंदर ज़्यादातर पूछा जाएगा। बाकी सब्जेक्ट जो लिखे हैं इनमें से बहुत कम क्वेश्चन आते हैं और राजस्थान जीके से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप होते हैं। तो आप राजस्थान जीके एक पढ़ लेंगे तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। राजस्थान जीके आगामी भर्तियों के लिए भी काम करेगा और इसके अंदर भी काम करेगा। इसके अलावा एक सब्जेक्ट चुनना होता है हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत में से, इसके अंदर भी आपका पचास परसेंट पूछा जाएगा और राजस्थान जीके के भी आपको पचास परसेंट ही पूछे जाएंगे, जिसके अंदर कुछ करंट अफेयर्स के प्रश्न आ जाएंगे चार पाँच, और चार पाँच ही प्रश्न इसके अंदर भारत के जीके का आ जाएगा। तो भारत का जीके आप पढ़िए ही गए, मतलब मैं तो ये मानता हूँ आप राजस्थान के जीके पे फोकस करिए, आपको पचास में से पैंतीस से चालीस परसेंट वैसे ही सही हो जाएंगे। इसके अलावा इसके अंदर बात करें शब्दावली और इसके अंदर कार्यात्मक व्याकरण, वाक्य रचना एवं शब्द समझ आदि इतने टॉपिक पूछे जाएंगे। इसके अंदर आपका जो आपका होगा एक सब्जेक्ट हिंदी या इंग्लिश, संस्कृत तीनों में से कुछ भी चॉइस कर सकते हैं। मैं मा-, मैं रिकमेंड करूंगा ज़्यादातर विद्यार्थियों को हिंदी चॉइस करिए, हिंदी में बेहतरीन होता है सबसे। इसके अंदर मॉडल पेपर भी आपके सामने दे दिया है। इस टाइप से आपको गोला काला करके आना पड़ेगा शानदार तरीके से। इस टाइप से आप देख सकते हैं, आपके सामने मॉडल पेपर बता देता हूँ। आपको डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे वो भी थोड़ा सा बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट की बात करें तो इसके अंदर पीटीटी आवेदन डाउनलोड प्रिंट में आपको पूर्ण रूप से भरे हुए प्रमाण पत्र की सुपार्टी फोटो प्रति, अंक तालिका अन्य शैक्षणिक प्रमाण पत्र, दसवीं बारहवीं स्नातक प्रथम वर्ष अंतिम वर्ष स्थान और जाति प्रमाण पत्र, दिव्यांग है तो वो ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र, मूल निवास और ये सभी आपके लिए अपार A B C I D, A B C I D आप ऑनलाइन बना सकते हैं, जो आपका डिजी लॉकर है उनसे वो भी बनाने का तरीका हम बताएंगे आपको। इसके अलावा ये सारी बात बता दी। अब मॉडल पेपर पे ले चलता हूँ आपके लिए। मॉडल पेपर आपके सामने है। मॉडल पेपर इस टाइप का आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप इस टाइप का प्रश्न देख पा रहे हैं ना, ये आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। इस टाइप के आपके लिए प्रश्न होंगे। मॉडल पेपर भी आपको दे दिया है और ये इंग्लिश में Notification आ गया। आपने पूरा Notification गाइड के साथ एक्सपर्ट पूरा देखा था, आपको कैसा लगा? मैंने ptet 2024 का पूरा डिटेल Notification बता दिया। फॉर्म आपका इकतीस मार्च लास्ट डेट है और एग्जाम आपका नौ जून को होने वाला है। संपूर्ण रणनीति बता दी। बेस्ट बुक आप मार्केट से कोई बेहतरीन एक किताब ले आइए उठा के, उनको आप पढ़ते रहिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। शानदार तरीके से आप पढ़िएगा, आगे बढ़ते रहिएगा। मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।